नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री बहन बेटी माई कोई योजना के फर्जी फार्म मिलने की शिकायत उपायुक्त। बोकारो जिला प्रशासन ने मुख्यमंत्री बहन बेटी माई कोई स्वावलंबन प्रोत्साहन योजना के फर्जी फॉर्म के जरिए की जा रही अवैध वसूली के खिलाफ कड़ी चेतावनी दी है। जिला प्रशासन ने इन धोखाधड़ी गतिविधियों में शामिल लोगों की पहचान करने और उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई के लिए प्रतिबद्ध हैं। कई माध्यमों से जानकारी मिली है कि कुछ लोग इस सरकारी योजना के लिए फॉर्म भरने और जमा करने के लिए अवैध रूप से राशि वसूल रहे हैं। यह गतिविधि शहरी और ग्रामीण क्षेत्र दोनों से प्रकाश में आई है। सहायक निदेशक सामाजिक सुरक्षा पीयूष ने स्पष्ट किया है कि इस योजना के लिए अभी तक कोई आधिकारिक फॉर्म विभाग द्वारा जारी या जिला द्वारा वितरित नहीं किया गया, केवल विभागीय संकल्प प्राप्त हुआ है। मामला प्रकाश में आने के बाद सभी प्रखंड विकास पदाधिकारियों, अंचलाधिकारियों को उचित कार्रवाई के लिए निर्देश दिया गया है। बता दें, सहायक निदेशक सामाजिक सुरक्षा ने कहा है कि मुख्यमंत्री बहन बेटी माई कोई स्वावलंबन प्रोत्साहन योजना राज्य सरकार की एक महत्वाकांक्षी योजना है। अगर जिला प्रशासन को इस योजना से संबंधित झूठे विज्ञापन, फॉर्म के अवैध वितरण या कालाबाजारी के संबंध में कोई जानकारी मिलती है तो संबंधित धाराओं के तहत सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। मुख्यमंत्री ने बाबा विश्वनाथ और मां विंध्यवासिनी के किए दर्शन पूजन। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि हम जनता के प्रति समर्पित हैं, जनता के हक के लिए हर परिस्थिति में लड़ाई जारी रखेंगे। जनता जो समझती है वह परिणाम के रूप में देती है। यह लोकसभा चुनाव में साफ दिखा। चुनाव में इंडिया की सफलता जनता का फैसला है। सीएम ने उक्त बातें रविवार को मां विंध्यवासिनी धाम में दर्शन पूजन के बाद पत्रकारों से बातचीत में कही। सीएम बाबा विश्वनाथ के दरबार में भी पहुंचे और पूजा अर्चना कर राज्य की उन्नति और खुशहाली की कामना की। बता दें, इसके बाद रविवार सुबह पत्नी के साथ काशी विश्वनाथ की पूजा अर्चना भी की। वाराणसी में ही काल भैरव मंदिर के दर्शन किए। वाराणसी एयरपोर्ट पर सात राज्यों के उपचुनाव में इंडिया की जीत पर कहा, यह जनता की जीत है। Jharkhand दस खानों की नीलामी की प्रक्रिया जल्द करे पूरा केंद्र। केंद्र खान मंत्रालय ने झारखंड सरकार से सोने की एक खदान सहित दस खनिज ब्लॉक की नीलामी प्रक्रिया को जल्द पूरा करने को कहा है। साथ ही मंत्रालय ने चेतावनी दी है कि यदि राज्य ऐसा करने में विफल रहा तो केंद्र इन खानों की नीलामी प्रक्रिया शुरू करेगा। सूत्रों ने यह जानकारी दी है। सूत्रों ने बताया है कि दस ब्लॉक में से एक तांबा, एक चूना पत्थर और एक ग्रेफाइट की खदान भी शामिल है।
2021 में खनन नियमों में संशोधन के अनुसार यदि राज्य सरकार पारस्परिक रूप से सहमत अवधि में खदानों की नीलामी करने में विफल रहती है तो केंद्र को इसकी नीलामी करने का अधिकार है। सूत्रों ने कहा है कि जब खनिज ब्लॉकों की नीलामी की बात आती है तो Jharkhand राज्य सरकार अन्य राज्यों से पिछड़ रहा है। वहीं भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण द्वारा Jharkhand सरकार को सौंपी गई अड़तीस भूवैज्ञानिक रिपोर्टों में से अब तक केवल पाँच का उपयोग नीलामी के लिए किया गया है। राज्य सरकार ने दिसंबर 2021 तक 15 ब्लॉक नीलामी के लिए अधिसूचित करने का आश्वासन दिया था। मुख्यमंत्री के समक्ष शिक्षकों का अनशन 5 अगस्त से। Jharkhand के प्रारंभिक स्कूलों के शिक्षक 5 अगस्त से मुख्यमंत्री के समक्ष आमरण अनशन करेंगे। इसका निर्णय अखिल Jharkhand प्राथमिक शिक्षक संघ की राज्य कार्यकारिणी की बैठक में लिया गया। राज्य के शिक्षकों के लिए सुनिश्चित वृत्ति उन्नयन योजना लागू करने, स्नातक प्रशिक्षित और प्रधानाध्यापक के पदों पर प्रोन्नति देने, छठे वेतनमान की विसंगति दूर करने की मांग को लेकर आमरण अनशन होगा। वहीं अंतर जिला स्थानांतरण में गृह जिला में तबादले का विकल्प देने, स्वास्थ्य बीमा लागू करने, राज्यकर्मियों के लिए सभी स्थानों पर परिवहन भत्ता की भी मांग शिक्षकों ने रखी है। संघ के मुख्य प्रवक्ता नसीम अहमद ने बताया है कि बिहार की भांति राज्य के शिक्षकों को एमएसीपी का लाभ देने का आश्वासन 2022 में ही मुख्यमंत्री ने दिया था। बावजूद इसके आज तक इस पर सरकार ने निर्णय नहीं लिया। शिक्षकों की प्रोन्नति को कोर्ट में हवाले करके शिक्षा विभाग शिक्षकों को मानसिक रूप से परेशान में डाले हुए हैं। स्थानीय नियोजन नीति नहीं बनना दुर्भाग्यपूर्ण। Jharkhand नवनिर्माण दल के केंद्रीय संयोजक सह रांची जिला के प्रभारी विजय सिंह ने कहा है कि सर्वमान्य स्थानीय और नियोजन नीति तेईस साल बाद भी नहीं बनना राज्य के लिए दुर्भाग्यपूर्ण है। Jharkhand को बचाने के लिए राज्य में भ्रष्टाचार, बेरोजगारी, पलायन, मानव तस्करी और हक अधिकार व खनिजों की लूट के खिलाफ कड़ी लड़ाई लड़ने की जरूरत है। विजय सिंह रविवार को पुरानी विधानसभा के अतिथिशाला में आयोजित रांची जिला समिति Jharkhand नवनिर्माण दल की बैठक में बोल रहे थे। बैठक की अध्यक्षता गीता पांडे ने की। दल के केंद्रीय कार्यकारिणी सदस्य पंकज मिश्रा ने बताया है कि बैठक में मानसून सत्र के दौरान 18 जुलाई को स्थानीय व नियोजन नीति, नॉन बैंकिंग कंपनियों में जमा पैसे का भुगतान, महिला उत्पीड़न, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार जैसी समस्याओं को लेकर राज्य सरकार को मांग पत्र सौंपने समेत आने वाले दिनों में अन्य कार्यक्रम होंगे। स्टेट ओलंपियाड की प्रक्रिया शुरू 31 जुलाई तक रजिस्ट्रेशन। सरकारी स्कूल के विद्यार्थियों के सीखने की क्षमता बढ़ाने और उनमें प्रतियोगी भावना विकसित करने के लिए Jharkhand स्टेट ओलंपियाड परीक्षा के दूसरे सत्र का आयोजन करने की तैयारी शुरू हो गई है। Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद की ओर से इसकी तैयारी की जा रही है। इस परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए विद्यार्थी गूगल फॉर्म पर 31 जुलाई तक अपना निबंधन करा सकेंगे।
इस ओलंपियाड परीक्षा में कक्षा सात, आठ एवं नौवीं के विद्यार्थी को भाग लेना है। परीक्षा पाँच विषयों गणित, अंग्रेजी, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और सामान्य ज्ञान की होगी। विद्यार्थी एक या एक से अधिक विषय की परीक्षा में शामिल हो सकेंगे। इस परीक्षा में भाग लेने के लिए विद्यार्थियों से कोई शुल्क नहीं लिया जाएगा। जेवर दुकानदार प्रतिष्ठानों में अलार्म और सीसीटीवी लगाए। जेवर दुकानों में सुरक्षा व्यवस्था और बेहतर करने के लिए रविवार को एसएसपी चंदन सिन्हा ने जेवर दुकानदारों के साथ बैठक की। रांची में हाल के दिनों में हुए घटनाओं पर चर्चा भी की गई। भविष्य में प्रतिष्ठानों में लूट की घटनाएँ न हो, इसे इसके लिए जेवर प्रतिष्ठानों के संचालकों ने एसएसपी को कई सुझाव दिए हैं। इसी बीच एसएसपी ने सभी दुकानों में सीसीटीवी कैमरे और अलार्म सिस्टम लगाने की सलाह दी। उन्होंने बताया है कि दुकानों को निशाना बनाने वालों की सूची तैयार की गई है। कारोबारियों से यह भी आग्रह किया गया है कि यदि कोई संदिग्ध प्रतिष्ठान के आसपास लगातार दिखे तो इसकी सूचना तुरंत पुलिस को दे। एसएसपी ने कहा है कि वे प्रतिष्ठान के साथ साथ दुकान के आसपास भी उच्च स्तर के सीसीटीवी कैमरे लगाएँ ताकि संदिग्ध की पहचान शीघ्र हो सके। Jharkhand में अगले पाँच दिन मानसून कमजोर रहेगा। रांची समेत पूरे राज्य में मानसून सोमवार से अगले पाँच दिन तक फिर कमजोर रहेगा। मौसम विभाग के अनुसार उन्नीस जुलाई तक कुछ स्थानों पर मेघ गर्जन, वज्रपात के साथ हल्की बारिश या बूंदाबूंदी के ही आसार हैं। ऐसे में खरीफ फसल की खेती में जुटे किसानों को बिचड़ा लगाने में परेशानी हो सकती है। हालाँकि 20 जुलाई से मानसून के फिर रफ्तार पकड़ सकता है। इधर रविवार को रांची में हल्की बारिश से मौसम सुहाना हो गया। रांची मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक सोमवार और मंगलवार को सुबह में ही कहीं कहीं हल्की बारिश होगी। वहीं सत्रह को रांची, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी, रामगढ़, पूर्वी एवं पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला और सिमडेगा में हल्के दर्जे की बारिश के आसार हैं। इधर 24 घंटे में साहेबगंज के बोरियो में सर्वाधिक बानवे पॉइंट छः मिलीमीटर बारिश हुई है। कौशल विकास का प्रशिक्षण लेने वाले छह गुना बढ़े। Jharkhand में कौशल विकास के प्रति युवाओं का रुझान तेजी से बढ़ा है। यही वजह है कि पिछले छह सालों में कौशल विकास का प्रशिक्षण लेने वाले युवाओं की संख्या लगभग छह गुना तक बढ़ी है। Jharkhand कौशल विकास मिशन सोसाइटी के आंकड़ों के अनुसार साल 2017 में राज्य के जहाँ उन्नीस हज़ार आठ सौ ग्यारह युवाओं को कौशल विकास का प्रशिक्षण दिया गया था, वहीं वर्ष 2023 में एक लाख तेरह हज़ार से अधिक युवाओं ने कौशल विकास का प्रशिक्षण लिया। अब तक राज्य में कुल चार लाख चौंसठ हज़ार तीन सौ बाईस युवाओं को कौशल विकास के लिए निबंधित कराया जा चुका है, जिसमें से चार लाख पंद्रह हज़ार युवाओं को प्रशिक्षण दिया जा चुका है। एसएलसी नहीं रहने पर भी आईटीआई में नामांकन लेने का आदेश जारी। राज्य सरकार ने किसी विद्यार्थी के पास एसएलसी नहीं रहने पर भी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में औपबंधिक नामांकन लेने का आदेश दिया है। सीबीएसई बोर्ड के विद्यालयों से उत्तीर्ण विद्यार्थियों को एसएलसी उपलब्ध कराने के लिए 30 दिनों का समय दिया जाएगा, जबकि जैक एवं अन्य बोर्ड से उत्तीर्ण विद्यार्थियों को इसके लिए 10 दिन का समय दिया जाएगा। बता दें, निर्धारित समय सीमा पर यह प्रमाण पत्र उपलब्ध नहीं कराने पर संबंधित विद्यार्थी का नामांकन रद्द कर दिया जाएगा। श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग ने इसे लेकर सभी सरकारी एवं गैर सरकारी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों के प्राचार्यों का आदेश जारी कर दिया है।
नक्सलियों और सुरक्षा बलों के बीच मुठभेड़। सरायकेला थाना क्षेत्र के सीमावर्त पत्थरबासा व गिडुम सीमा जंगल क्षेत्र में नक्सलियों और सुरक्षा बलों के बीच बीती रात मुठभेड़ हुई है, जिसमें सुरक्षा बलों का भारी पड़ता देख नक्सली अंधेरा का फायदा उठा जंगल में भाग खड़े हुए। दूसरे दिन रविवार को सर्च ऑपरेशन के बाद सुरक्षा बल नक्सलियों के घेरे के लिए छापेमारी अभियान चला रही है। नक्सलियों के खिलाफ अभियान में जिले की पुलिस, सीआरपीएफ और कोबरा बटालियन के भारी संख्या में बल पत्थरबासा, गिडुम, कोलभांगा के सीमावर्ती जंगल में विशेष अभियान चला रही है। बीते शनिवार की रात सुरक्षा बल व नक्सलियों के बीच हुई मुठभेड़ में सुरक्षा बलों की ओर से अनुमानित 20 राउंड गोलीबारी के बाद सुरक्षा बलों को भारी पड़ता देख नक्सली भाग खड़े हुए। श्रावणी मेला की तैयारियों को 18 जुलाई तक पूरा करे उपायुक्त। राजकीय श्रावणी मेला 2024 की तैयारी को 18 जुलाई तक हर हाल में पूर्ण कर ले। इसके लिए संबंधित विभाग के अधिकारी, कार्यपालक अभियंता व एजेंसी युद्ध स्तर पर तैयारी को अंतिम रूप दे। साथ ही दुम्मा से लेकर पूरे कांवरिया पथ, मेला क्षेत्र, रूट लाइन सहित बाबा मंदिर में श्रद्धालुओं की सुविधा और सुरक्षा को लेकर सारी व्यवस्था को दुरुस्त कर ले, इसमें कोई कमी नहीं रहे। यह निर्देश डीसी विशाल सागर ने रविवार को मेला क्षेत्र की तैयारियों के निरीक्षण के दौरान अधिकारियों व संबंधित एजेंसी को दिया है। डीसी के साथ एसपी अजीत पीटर डुगडुग सहित कई अधिकारी थे। डीसी ने निरीक्षण के दौरान कहा है कि रूट लाइन में श्रद्धालुओं की जुड़ी सभी सुविधाओं को अप टू डेट करे, आस्था और सुरक्षा को सर्वोपरि रखे और श्रद्धालुओं की सुविधा के अनुरूप निर्माण कार्य करे। केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंह ने हेमंत सरकार पर साधा निशाना। भाजपा के Jharkhand विधानसभा प्रभारी व केंद्रीय कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि झामुमो, कांग्रेस और राजद गठबंधन झूठे वायदे कर Jharkhand को धोखा दे रहा है। विधानसभा चुनाव से पहले झामुमो ने निश्चय पत्र में एक सौ चौवालीस वायदे और कांग्रेस ने 317 वायदे जनता से किए, लेकिन पाँच वर्षों में एक भी वायदा पूरा नहीं किया। इन्हें जनता से कोई सरोकार नहीं है, ये सिर्फ लूटने में जुटे हैं। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री को बताना चाहिए कि अगर आप राज्य के हितैषी हैं तो आखिर क्यों वायदों को पूरा नहीं किया। वे रविवार को खिजरी विधानसभा में आयोजित कार्यकर्ता अभिनंदन सह विजय संकल्प सभा को संबोधित कर रहे थे। सितंबर में पहली बार जूनियर नेशनल खो खो प्रतियोगिता सिमडेगा में। सिमडेगा जिला खो खो संघ के तत्वावधान में तैंतालीसवीं जूनियर नेशनल खो खो प्रतियोगिता के आयोजन को लेकर Jharkhand राज्य खो खो संघ की बैठक रविवार को सिमडेगा में आयोजित की गई। इसमें संघ के महासचिव संतोष प्रसाद द्वारा पहली बार हो रहे नेशनल खो खो प्रतियोगिता से संबंधित विभिन्न प्रकार के दिशा निर्देश दिए गए। उन्होंने बताया कि 27 सितंबर से 2 अक्टूबर तक राष्ट्रीय प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा। बैठक में सिमडेगा जिला खो खो समिति के अध्यक्ष गाडविन टोपनो, मनन नाग, गंगाधर लाहरा सहित अन्य मौजूद थे।
Jharkhand में जल्द शुरू होगी जातीय जनगणना। Jharkhand राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग की तरफ से राज्य में जल्द ही जातीय जनगणना कराई जाएगी। सरकार की अनुमति मिलने के बाद सभी शहरी निकायों में थ्री लेयर टेस्ट के लिए अन्य पिछड़ी जाति जनगणना का कार्य शुरू कराया जा सकता है। आयोग के अध्यक्ष योगेंद्र प्रसाद की तरफ से सभी जिलों के उपायुक्तों से कहा गया है कि वे मध्य प्रदेश की तर्ज पर ट्रिपल टेस्ट कराने के लिए तैयार रहे। इस संबंध में कार्मिक विभाग को भी ट्रिपल टेस्ट आधारित जनगणना कराने का प्रस्ताव भेजा जा चुका है। पूर्व में ही आयोग ने मध्य प्रदेश की तर्ज पर मतदाता सूची से ओबीसी की गिनती करने का प्रस्ताव दिया था, लेकिन राज्य सरकार ने उसे अस्वीकृत करते हुए वास्तविक जनगणना कराते हुए थ्री लेयर टेस्ट के लिए योजना बनाने का निर्देश दिया था। धन्यवाद।